चांद पर प्रज्ञान के सामने आई पहली मुश्किल रोवर ने इस तरह की पार chandrayaan 3 को चांद पर कदम रखे हुए पांच दिन हो गए हैं और उसकी research जारी है। इसरो को चांद के बारे में कई ऐसी बातें पता चली हैं जिनसे दुनिया अभी तक अनजान थी। इसरो का मिशन chandrayaan 3 चांद की सतह पर अपना काम कर रहा है। 23 अगस्त को हुई लैंडिंग के बाद प्रज्ञान रोवर और विक्रम लैंडर की जोड़ी ने चांद पर research शुरू कर दी थी। अब उसने अपनी पहली बड़ी बाधा को भी पार कर दिया है। प्रज्ञान रोवर के सामने 100 मिमी का एक क्रेटर आ गया था, जिसे पार करके वह आगे बढ़ा। प्रज्ञान के इस कदम ने वैज्ञानिकों को काफी राहत दी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। टाइम्स ऑफ इंडिया को दिए इंटरव्यू में chandrayaan 3 के प्रोजेक्ट डायरेक्टर पी वीरा मुथुवेल ने प्रज्ञान रोवर को लेकर शुरुआती जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि प्रज्ञान रोवर के सामने यह पहली बड़ी चुनौती थी जिससे उसे पार पाना था। यह क्रेटर गड्ढा हंजोड़ मिमिट्वारन का था, जिससे बचकर प्रज्ञान आगे बढ़ गया। आसान नहीं है प्रज्ञान का काम। पी वीरा मुथुवेल ने समझाया कि चांद पर प्रज्ञान रोवर जो चहलकदमी कर रहा है, उसके लिए निर्देश इसरो से ही जाते हैं। यहां सेंटर से चांद की परिस्थिति को परखा जाता है और फिर प्रज्ञान रोवर को निर्देश भेजे जाते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर प्रज्ञान रोवर को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर भेजा जाता है तो उसके लिए वहां का ग्राउंड, रोशनी, तापमान और बाकी सभी चीजों को परखना पड़ता है। वैज्ञानिक के मुताबिक एक बार में प्रज्ञान रोवर 5 मीटर तक मूव कर सकता है। इस दौरान उसको तमाम मुश्किलें झेलनी होती हैं। हमने पहली मुश्किल तो पार कर ही ली है जब प्रज्ञान ने एक क्रेटर को पार किया। हमें समझना होगा कि प्रज्ञान साइज में काफी बड़ा नहीं है। इसके अलावा कम्युनिकेशन की दिक्कतें होती हैं। ऐसे में अगर एक मूवमेंट भी करना है तो उसमें 5 घंटे तक का भी वक्त लग सकता है। तापमान को लेकर चौंकाने वाली जानकारी बता दें कि इसरो ने रविवार को चांद से जुड़ी एक अहम जानकारी दी। विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर ने चांद पर तापमान को लेकर research की है, जिसका ग्राफ हैरान करता है। पेलोड ने जो जानकारी निकाली है उसके मुताबिक चांद पर तापमान 70 डिग्री तक जा सकता है, जो वैज्ञानिकों की उम्मीद से काफी ज्यादा है। इसरो ने करीब 50 डिग्री तापमान तक का अनुमान लगाया था। प्रज्ञान ने अभी जो टेस्ट किए हैं उसके मुताबिक चांद पर 10 डिग्री तक तापमान जाता है, जो 70 डिग्री तक चेंज होता है। अगर chandrayaan 3 मिशन की बात करें तो 14 जुलाई को इसे लॉन्च किया गया था। 23 अगस्त को chandrayaan 3 के विक्रम लैंडर की चांद के दक्षिणी हिस्से पर सफलतम लैंडिंग हुई। भारत चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला चौथा देश बना है, जबकि चांद के साउथ पोल पर लैंड करने वाला पहला देश है। इस हिस्से को भारत ने शिव शक्ति पॉइंट नाम दिया है। 23 अगस्त के बाद से ही विक्रम लैंडर प्रज्ञान रोवर ने काम शुरू किया। अभी के हिसाब से 2 सितंबर तक इनकी लाइफलाइन है। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और comment करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।